My travel agent has arranged a six days coach tour. अब यहाँ देखो, हमने लिखा सिक्स डेज कोच टूर, तो ये जो पूरी फ्रेज है ना, अगर हम देखें यहाँ पर ऐसे देख लीजिए, माई ट्रैवल एजेंट सब्जेक्ट हो गया, हैव अरेंज्ड वर्ब हो गई, ठीक है, अ सिक्स डेज कोच टूर ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। ऑब्जेक्ट का मतलब ये नाउन फ्रेज हो गई, ठीक है। इस नाउन फ्रेज में अगर हम देखें तो टूर जो है ये मेन नाउन हो गया, ए इस मेन नाउन का डिटर्मिनर हो गया, बाकी ये जो सिक्स डेज कोच हमने लिखा है ये मॉडिफायर है, ठीक है। सिक्स डेज कोच टूर जो हमने लिखा है इसमें टूर मेन नाउन है, ए उस मेन नाउन का डिटर्मिनर है। सिक्स डेज कोच जो है वो एक डिटर्मिनर फ्रेज है, मतलब सिक्स डेज कोच तीनों वर्ड्स का ग्रुप एक सिंगल मॉडिफायर का काम कर रहा है, है ना। तो ये जो सिक्स है ना, इसका यूज टूर के लिए नहीं यूज हुआ है। एक मिनट, सिक्स डेज थोड़ा सा सही करते हैं इसे, कोच और सिक्स डेज ये अलग अलग है, ये दोनों मॉडिफायर है, ये भी मॉडिफायर है, ये मॉडिफायर टू है, ये मॉडिफायर वन है, ठीक है, ऐसे। तो ये जो हमने सिक्स यूज किया ना, हमने डेज के लिए यूज किया। अब ये डे यहाँ पे मेन नाउन तो है नहीं, मॉडिफायर है, ठीक है। तो अगर ये मॉडिफायर है तो हमें इसको प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना चाहिए। नाउन मॉडिफायर्स जो होते हैं उनको हमें प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना चाहिए। एक तो ये है, ऐसा हटा दो, और दूसरा ना इसके बीच में हाइफन भी लगा दो, जिससे क्लियर हो जाए कि सिक्स डे ये दो वर्ड्स का ग्रुप एक कंपाउंड के तरीके से एक्ट कर रहा है। तो हमें लिखना पड़ेगा सिक्स डे कोच टूर। तो इस क्वेश्चन से हमें ये समझना है कि अगर हम कभी किसी मेन नाउन के साथ में किन्हीं दूसरे नाउन्स को एज मॉडिफायर यूज करें तो उनको हमें प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना है, ठीक, उन्हें प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना है। और अगर हम उनके लिए कोई डिटर्मिनर यूज कर रहे हैं अलग से, कोई नंबर का डिटर्मिनर या किसी भी तरीके का, तो उसको हाइफनेट करके भी लिखना चाहिए। जैसे देखिए हमने लिखा थर्टी पेजेस ऐसे, ठीक है, या हमने लिखा <coughs> फोर डेज फोर वीक्स लीव, ठीक है, या जैसे हम मैंने यहाँ पे लिखा ट्वेंटी फाइव लेटर्स वर्ड, ठीक है। अब पहले इन दोनों को समझ लेते हैं, यहाँ से समझना। जैसे हमने ऐसे लिखा है हमारा मेन नाउन है, यहाँ पे लीव मेन नाउन है, ठीक। अब आप ध्यान से देखेंगे तो ऐसे जो है ना काउंटेबल नाउन है, ऐसे ऐसे है, स्टोरी है, पोएम है, दिस कैन बी काउंटेड, तो ये काउंटेबल नाउन है। इसके साथ हमने ये जो ए लिखा है वो इसका डिटर्मिनर है, मतलब वैसे तो थर्टी नहीं लिखा होता तो हम एन ऐसे लिखते, बट चूंकि थर्टी लिखा है तो उसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो वाउल प्रोनाउंसिएशन नहीं है, तो इसलिए हमने ए लिख दिया। अच्छा, यहाँ पे जो लीव है ये अनकाउंटेबल नाउन है, ऐसे काउंटेबल नाउन है, लीव अनकाउंटेबल नाउन है, तो हम ये समझ सकते हैं कि जो फोर है वो हमने लीव के लिए नहीं यूज किया, इजिली समझ सकते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे जो है वो काउंटेबल नाउन है, तो ये जो हमने ए यूज किया वो ऐसे के लिए यूज किया, क्योंकि कोई भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन है बिना डिटर्मिनर के लिख नहीं सकते। और ये जो लीव है ये अनकाउंटेबल नाउन है, तो फोर हम लीव के लिए यूज नहीं कर सकते। तो कहने का मतलब ये जो थर्टी पेजेस है ये और फोर वीक्स है ये, ये मॉडिफायर है, ये हमारे क्या है, ये मॉडिफायर है, ठीक। अब जब आपको ये बात समझ में आ जाए कि ये मॉडिफायर है, तो देखो हमें करना क्या होगा। एक तो ये मॉडिफायर है तो इसको प्लुरल फॉर्म में मत लिखिए। दूसरा, चूंकि थर्टी और पेज मॉडिफायर है, फोर और वीक मॉडिफायर है, और ये दोनों ग्रुप एक, मतलब ये दोनों वर्ड्स मिलकर एक कंपाउंड के तरीके से एक्ट कर रहे हैं इस नाउन फ्रेज में, तो इनको हाइफनेट भी कर दीजिए। तो लिखिए four week leave a thirty page essay, ये हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट में जी हमने लिखा ट्वेंटी फाइव लेटर्स वर्ड। अब ये जो क्वेश्चन है हम इसको जब ध्यान से देखेंगे तो हमें एक बात समझ में आएगी कि जो वर्ड है ये मेन नाउन है, ये पूरी एक नाउन फ्रेज है, ट्वेंटी फाइव लेटर्स वर्ड ये नाउन फ्रेज है। वर्ड काउंटेबल नाउन होता है, वर्ड कैसा नाउन होता है, काउंटेबल नाउन होता है, सबको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अब हम अगर वर्ड के लिए ट्वेंटी डिटर्मिनर यूज कर रहे हैं तो फिर ये वर्ड्स होना चाहिए था, ठीक। तो अभी हम क्या मान के चलें कि ये जो ट्वेंटी है वो हम वर्ड के लिए नहीं यूज कर रहे हैं, क्योंकि अगर ट्वेंटी को वर्ड के लिए यूज करोगे तो वर्ड को हमें प्लुरल फॉर्म में वर्ड्स लिखना पड़ेगा, ठीक है। और हमें यह भी नहीं पता कि ये ट्वेंटी और फाइव एक साथ हैं कि ट्वेंटी और फाइव अलग अलग हैं। इसको ये जो हमने लिखा गया स्टेटमेंट है ना, ये गलत तो है क्योंकि इसमें ये जो लेटर्स है ये मॉडिफायर है, ये मॉडिफायर है। अब ये जो ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव ये हमें समझना है ये एक साथ हैं अलग अलग है, तो ये बड़ा एम्बिगुअस नाउन फ्रेज है। अगर हम ऐसे लिखते हैं ट्वेंटी फाइव लेटर्स वर्ड, तो इसके कई मीनिंग इंटरप्रेट हो सकते हैं। एक मीनिंग ऐसा हो सकता है कि पच्चीस अक्षर वाले शब्द, मतलब कोई ऐसा शब्द जिसमें पच्चीस लेटर्स हो, 25 लेटर्स हो, थोड़ा बड़ा हो जाएगा, मुझे नहीं लगता कि, ठीक है, कॉमन होते हैं ऐसे वर्ड्स। या हम इसका मतलब ये समझ सकते हैं 20 वर्ड्स विद ऑफ 5 लेटर्स, 20 ऐसे वर्ड्स जिनमें हर एक में 5 लेटर्स हो। तो ये जो हमने लिखा है ना, ये बड़ा एम्बिगुअस मीनिंग है और ये ग्रामेटिकली भी इनकरेक्ट है, क्योंकि इसमें हमने मॉडिफायर को प्लुरल फॉर्म में लिख रखा है। अगर हम इस नाउन फ्रेज को एक ग्रामेटिकल फॉर्म दें तो ग्रामेटिकल फॉर्म्स क्या-क्या हो सकते हैं पॉसिबली, तो वो आज देखते हैं। देखो, अगर हम इसको ऐसे लिखें 25 लेटर वर्ड, तो या तो हम इसको ऐसे लिख दें 25 वर्ड लेटर, अब 25 लेटर वर्ड। अगर हम इसको ऐसे लिख दें 25 लेटर वर्ड, तो इसका मतलब हमें यह मानना पड़ेगा एक वर्ड जिसमें 25 लेटर है। दूसरा हम इसको कैसे लिख सकते हैं, दूसरा हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि हम लिख दें 25 लेटर वर्ड्स, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं 25 लेटर वर्ड्स, 20 वर्ड्स ऑफ 5 लेटर्स, मतलब 20 ऐसे वर्ड्स जिनमें 5 लेटर्स होते हैं, ठीक है। या फिर हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं 25 लेटर वर्ड्स, ठीक है, 25 लेटर वर्ड्स, 25 अक्षर वाले शब्द, एक से ज्यादा, मान लो जैसे यहाँ पे लिखा था एक, वैसे हो गया एक से ज्यादा। तो कुल मिला के बात यह है कि अगर हम इसको ऐसे लिखें 25 लेटर वर्ड्स तो सही, अगर हम इसको ऐसे लिखें 25 लेटर वर्ड तो सही, अगर हम इसको ऐसे लिखें 25 लेटर वर्ड्स तो सही। इनमें से अगर हम कोई तरीका यूज करेंगे तो सही होगा, ये गलत था। तो कुल मिला के हमें ध्यान रखना है कि जो नाउन मॉडिफायर्स होते हैं उनको प्लूरल फॉर्म में ना लिखें। और अगर हमने कोई नाउन मॉडिफायर किसी नाउन फ्रेज में यूज किया है और हम उस नाउन मॉडिफायर के लिए कोई अलग से डिटरमिनर, कोई न्यूमरल यूज कर रहे हैं तो उसको हाइफनेट भी करें। हाइफनेट कर देने से कंफ्यूजन खत्म हो जाता है, ये पता चल जाता है कि ये डिटरमिनर जो हमने 25 लिखा वो लेटर के लिए, जैसे हमने 25 लेटर को हाइफनेट कर दिया तो इससे क्लियर हो गया कि ये तीनों वर्ड एक साथ में है, ऐसा नहीं कि 20 वर्ड के लिए हो, 5 वर्ड के लिए हो, ठीक है। 5 लेटर कर देने से क्लियर हो गया कि जो 20 है वो वर्ड्स के लिए, 5 जो है वो लेटर के लिए। 25 लेटर वर्ड्स लिख देने से क्लियर हो गया कि 25 लेटर एक ही साथ है। अच्छा, आप सबने शायद पढ़ा भी होगा कि 21 टू 99 तक जो वर्ड्स होते हैं, 21 टू 99।
ये जो नंबर्स होते हैं जब हम इनको वर्ड्स में लिखते हैं तो इनको हाइफनेट करके लिखना चाहिए, तो हमें इनको हमेशा हाइफनेट करके ही लिखना चाहिए, ठीक है। तो ये जो हमने आज सिक्स डे कोच टूर लिखा था ना, इसमें सिक्स जो है वो डे के लिए था और डे मॉडिफायर है, मेन नाउन था नहीं, तो एक तो उसका एस हटाओ, दूसरा इसको हाइफनेट भी कर दो।